इस सवाल में है a pair of fair dice is toss, यानी कि दो डाइस को आपने एक दफ़ा टॉस करना है। Find the probability of getting a total of eight. Total eight आ जाए उसके अंदर इसकी probability चाहिए हमें। तो सबसे पहले पेयर ऑफ डाइस का टोटल sample space तो फाइंड आउट करें कि जब भी हम टॉस करेंगे तो उसमें वन वन आ सकता है, वन पहले वाले में वन आ सकता है, दूसरे वाले में टू आ सकता है, पहले में वन आ सकता है, दूसरे में थ्री आ सकता है, वन आ सकता है, फोर आ सकता है, वन फाइव आ सकता है, वन सिक्स आ सकता है। फिर हो सकता है पहले वाले में टू आ जाए, वन आ जाए दूसरे वाले में, फिर टू आ जाए, फिर टू आ जाए दूसरे वाले में भी, पहले वाले में टू आए, दूसरे वाले में थ्री आए। इस तरह करके कितने sample space बनेंगे हमें, ये हम Counting Technique टेक्निक्स में भी बल्कि पढ़ चुके हैं। तो फर्स्ट डाई आपके पास उसमें सिक्स पॉसिबिलिटीज़ हैं, सेकंड डाई में भी सिक्स पॉसिबिलिटीज़ हैं, तो six multiply by six total sample space thirty six आ जाएगा आपके पास। अच्छा, अब टोटल आपके पास फर्स्ट डाई और टोटल फर्स्ट डाई और सेकंड डाई को मिला के टोटल जो है ना आपके पास एट आ जाए, ये फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले सबसे ग्रेटर नंबर रखते हैं पहले डाई में, और दूसरे वाले में फिर क्या ऐड कराएं कि हमारे पास एट आ जाए। तो दूसरे वाले में हम टू ऐड कराएंगे तो एट बनेगा। अब सारे sample space कवर करने का तरीका ये है कि हम इसको, ये सिक्स है ना, इसको एक नंबर कम करते रहते हैं, तो फाइव फोर थ्री और ये टू तक जाएगा, जहाँ पे ये हमने रखा है ना वहाँ तक जाएगा ये पहला नंबर जो इसमें ऐड करा है। फिर फाइव में आपके पास, अच्छा इस नंबर को बढ़ाते जाते हैं, two three four five six, इसको बढ़ाते जाएंगे तो टोटल एट बनता चला जाएगा। तो ये तमाम पॉसिबल सैंपल हैं जिनकी वजह से एट आता है। पहले डाइस में आपके पास सिक्स आ जाए और दूसरे में टू आ जाए तो एट बनता है टोटल। तो ये एक sample space है। तो टोटल हमारे पास वन टू थ्री फोर और फाइव, तो टोटल हमारे पास फाइव बनते हैं। इसका आंसर होगा five divide by total thirty six. अच्छा, अब नेक्स्ट सवाल है कि at most a total of five. At most का मतलब होता है ज़्यादा से ज़्यादा। इसको आप इस तरह से लिख सकते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा फाइव हो, फाइव से ज़्यादा ना हो, ये मतलब होता है इसका। यानी कि इसमें अलाउ कर रहा होता है ये कि फाइव से कम हो सकता है टोटल। तो इसमें आपके पास आ जाएगी probability of total five, probability of total four, probability of total three और probability of total two. Probability of total one जो है वो बिलोंग्स नहीं करता, क्योंकि पहले डाई में मिनिमम वन है और दूसरे डाई में भी मिनिमम वन है, तो टोटल टू आएगा मिनिमम, तो मिनिमम वन नहीं आ सकता। तो ये आपके पास हो गया। अब सबसे पहले टोटल ऑफ फाइव निकाल लेते हैं। फर्स्ट डाई में आपके पास वन आ जाए तो दूसरे में आपके पास फोर आएगा, तो फाइव बनता ही है। अच्छा, इस तरह आप इसको कंप्लीट कर लें।
अभी जैसे पिछला सवाल कंप्लीट करा है तो एक दो तीन चार, चार एलिमेंट्स हैं इसके जो टोटल फाइव लेके आएंगे। अब इसी तरह टोटल फोर कर लें, टोटल फोर के ये एलिमेंट बनेंगे। फर्स्ट डाई में वन आ जाए, सेकंड डाई में थ्री आ जाए तो टोटल फोर बनता है। इसी तरह इसको चलाएंगे हम, तीन sample space हमारे पास बन गए। इसी तरह टोटल ऑफ थ्री भी फाइंड आउट कर लेते हैं, पहले में वन आ जाए दूसरे में टू आ जाए। इसी तरह total of two find out कर लेते हैं, पहले में वन आ जाए दूसरे में भी वन आ जाए तो ये टू बनेगा टोटल। अब ये बन गया एट मोस्ट, तो अब इन सबको काउंट कर लेते हैं। तो ये आपके पास पहले वाले में चार आ गए, दूसरे वाले में तीन आ गए, इधर आपके पास दो आ गए, इधर एक आ गया, तो ये सात आठ नौ दस, तो ये बनेगा टेन डिवाइडेड बाय टोटल। अच्छा, ये कार्ड्स वाला सवाल आ गया हमारे पास। अब कार्ड्स टोटल फिफ्टी टू कार्ड्स होते हैं। अच्छा, कार्ड्स वाला जब भी सवाल आएगा तो वो कॉम्बिनेशन से सॉल्व होगा। इस सवाल में देखें लिखा हुआ है in a poker hand consist of five cards. तो फाइव कार्ड्स अगर उसके पास है ना तो उसने फाइव कार्ड्स जो है डेक ऑफ फिफ्टी टू कार्ड्स में से निकाले होंगे, यानी कि फिफ्टी टू कार्ड्स में से उसने सेलेक्ट किए हैं। तो अगर सेलेक्ट किए ना उसने, तो उसकी जो जो सेलेक्ट किया ना तो उसकी पोजीशन एक तो मैटर नहीं करती, और पोजीशन मैटर नहीं करती तो इसमें कॉम्बिनेशन लगता है। तो कार्ड्स वाले जब भी सवाल आएंगे उसमें कॉम्बिनेशन लगेगा। तो फाइव कार्ड्स आपने पिक करना है, फाइव कार्ड्स जो हैं वो पिक किए हुए हैं, चलें इस तरह से देख लेते हैं। फाइव कार्ड्स पिक किए हुए हैं और टोटल फिफ्टी टू कार्ड्स हैं। अच्छा, अब उस जिसने फाइव कार्ड्स पिक किए हुए हैं ना, तो क्या probability उसमें से थ्री एसेस हों। अब सबसे पहले तो हम टोटल पॉसिबिलिटीज़ निकालेंगे, क्योंकि हमने probability निकालनी है ना, तो हमें टोटल निकालना पड़ेगा। तो हमने थ्री एसेस की probability निकालनी है, तो हम टोटल किस तरह से निकालेंगे कि टोटल फिफ्टी टू कार्ड्स होते हैं, तो फिफ्टी टू में से फाइव सेलेक्ट कर लिए, ये होगा आपके पास टोटल sample space. अच्छा, उसके बाद हम चाह रहे हैं कि उसके पास थ्री एसेस हों, पांच कार्ड में से थ्री एसेस हों, और बाकी दो कार्ड्स जो हैं वो कहाँ से आएंगे, वो अदर देन एसेस में से आएंगे। एसेस ना हो, एसेस कोई से भी हो, भले वो एसेस ना हो, बस तीन एसेस चाहिए हमें, इसकी probability निकालनी है हमने। तो यानी कि ये दो ग्रुप्स में डिवाइड हो रहा है हमारे पास सवाल, एक तो एसेस में और एक नॉट एसेस में। तो आपको पता है कि टोटल एसेस जो होते हैं ना, फोर एसेस होते हैं टोटल।
तो फिर टोटल 52 कार्ड्स में से अगर आप 4 निकाल देंगे तो 48 अदर देन एसेस बचते हैं, यानी कि दो ग्रुप में डिवाइड हो गया, 4 एसेस में और 48 नॉट एसेस। अच्छा, अब हम ये चाह रहे हैं कि 4 एसेस में से 3 एसेस आ जाएं हमारे पास, और फिर टोटल 5 हमने सेलेक्ट करने थे, तो 3 तो यहाँ से सेलेक्ट हो गए और बाकी जो बचेंगे 2 वो अदर देन एसेस में से सेलेक्ट होंगे। तो इस तरह से इस तरह के सवालात को जो है ना, कार्ड्स वाले सवालात को या सिलेक्शन वाले सवालात को हम कॉम्बिनेशन के ज़रिए सॉल्व करते हैं। ये आगे जाके हाइपर ज्योमेट्रिक भी बन जाएगा <clears throat> चैप्टर 5 में। अच्छा, फिर अगला सवाल भी कर लेते हैं। अगले सवाल में 4 हार्ट्स चाहिए हमें, टोटल हार्ट्स जो होते हैं, टोटल हार्ट्स 13 होते हैं और टोटल क्लब भी 13 होते हैं। अच्छा, अब डिवाइड में तो आपके पास वही आएगा 52 सी फाइव, वही सवाल है क्योंकि 52 कार्ड्स में से 5 सेलेक्ट किए हुए हैं। अब ये जो है ना हार्ट्स में डिवाइड हो रहा है ये कार्ड, ये जो हमारा प्रॉब्लम है ये 13 हार्ट्स में डिवाइड हो रहा है, 13 क्लब में डिवाइड हो रहा है ये, ये जो हमारे पास टोटल है ये। और एक और भी ग्रुप लिख सकते हैं हम, 13 यहाँ पे आ गए, 13 यहाँ पे आ गए तो 26 हो गए, और बाकी जो बचेंगे ना कार्ड वो होंगे 26। वो ना, वो जो टोटल बचेंगे ना 26, ना वो हार्ट होंगे ना वो क्लब होंगे। तो इस तरह 3 ग्रुप में डिवाइड हो रहा है ये हमारा प्रॉब्लम। अच्छा, ये बोल रहे 13 हार्ट, हार्ट्स में से जो ना 4 हार्ट्स आ जाएं तो 4 यहाँ पर आ जाएगा, 4 यहाँ से आ गए। फिर उसके बाद 13 क्लब में से जो है एक क्लब आ जाए तो 1 यहाँ पर आ जाएगा आपके पास। अच्छा, टोटल 5 कार्ड सेलेक्ट करने थे और 5 तो हमने इधर से सेलेक्ट कर लिया, अब यहाँ से हमने 0 कार्ड सेलेक्ट करने हैं। तो ये चीज़ जो है ना आपके पास ये होती है टोटल 1 के बराबर। अगर ये लिखा हुआ है ना इस प्रॉब्लम में तो ठीक है, नहीं लिखा हुआ तो भी ठीक है, कोई मसला नहीं है। अगर लिखा हुआ है तो 1 से मल्टीप्लाई हो जाएगा, आंसर पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, और नहीं लिखा हुआ तो वो तब भी वही आंसर आएगा। इसका आंसर जो होगा one forty three upon three double nine eight four. अच्छा, साथ ही साथ ये भी सिलेक्शन वाला सवाल है। 3 बुक्स आर पिक्ड, तो 3 पिक कर चुका है वो। अच्छा, from a shelf of containing 5 novel, 3 books of poems और अ डिक्शनरी, तो यानी कि ये 5 plus 3 plus 1 is equals to 9, यानी कि टोटल 9 बुक्स रखी हुई हैं एक शेल्फ के ऊपर, उसमें से 3 उठा लिए उसने। अब क्या probability है, what is the probability that dictionary is selected. तो अब ये क्योंकि ये भी सिलेक्शन वाला सवाल है, इस पर भी कॉम्बिनेशन लगेगा।
तो पहला पार्ट जो है इसमें डिवाइड में जो आएगा आपके पास टोटल नाइन है, नाइन में से थ्री सेलेक्ट करिए इसने, तो नाइन सी थ्री हो जाएगा आपके पास टोटल। अब हमारे पास जो ऊपर प्रॉब्लम है ना वो उसमें से तीन सेलेक्ट करी हैं तो एक डिक्शनरी आ जाए, इसकी probability चाहिए, यानी कि हमारे पास जो ग्रुप है ना वो ये डिक्शनरी है और जो अदर ग्रुप है ना वो नॉट डिक्शनरी है, क्योंकि इस, इस सवाल में सिर्फ डिक्शनरी के बारे में पूछा हुआ है ना, तो हमारा इवेंट जो है ना वो डिक्शनरी है और जो अदर देन इवेंट है वो नॉट डिक्शनरी होगा। अब भले नॉट डिक्शनरी के अंदर पोएम भी आ रही हो, नॉवेल भी आ रहे हो, तो यानी कि ये ग्रुप जो है मेरे पास वन एक डिक्शनरी है और अदर देन डिक्शनरी एट उसमें डिवाइड हो जाएगा। अब मैं चाह रहा हूँ तीन में से एक यहाँ से डिक्शनरी सेलेक्ट हो जाए, तीन सेलेक्ट करना है हमने, तो एक उसमें से डिक्शनरी सेलेक्ट हो जाए और बाकी दो जो हैं दूसरी साइड से सेलेक्ट होंगे। तो इसका आंसर जो होगा वन अपॉन थ्री होगा। अच्छा, इसी तरह बी पार्ट कर लेते हैं। बी पार्ट में वो बोल रहे हैं कि दो नॉवेल और एक पोयम आ जाए, तो डिवाइड में तो वही आएगा नाइन सी थ्री। और इसी तरह नॉवेल में ग्रुप डिवाइड हो गया, यानी कि पांच नॉवेल हमारे पास, और पोयम में डिवाइड हो गया, हमारे पास तीन पोयम थी और एक जो है डिक्शनरी है, ये भी ग्रुप है हमारे पास। अच्छा, अब सवाल ये है कि दो नॉवेल आ जाएं आपके पास, तो पांच नॉवेल में से दो नॉवेल आ गए, और फिर तीन बुक पोयम की बुक्स में से एक बुक आ जाए, तो तीन पोयम की बुक में से एक बुक आ गई। अब टोटल तीन ही सेलेक्ट करने थे हमने, तो two plus one three select हो चुके हैं हमारे पास, तो यहाँ से ज़ीरो सेलेक्ट करेंगे और ये भी जो आपके पास वन के बराबर होता है, इसलिए ये लिखा हुआ हो या ना लिखा हुआ हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा आंसर पे। इस तरह के जो सवालात होते हैं जिसमें नंबर ऑफ़ एलिमेंट्स हमें गिवन होते हैं, तो उसको अगर Venn डायग्राम से करेंगे तो वो बहुत ज़्यादा आसानी से विजिबल हो जाता है सब कुछ। जैसे इस स्कूल में जो है टोटल हंड्रेड स्टूडेंट हैं, तो हंड्रेड जो है यूनिवर्सल सेट आ गया आपके पास, sample space आ गया, जिसमें से फिफ्टी फोर जो है मैथमेटिक्स स्टडी करते हैं, तो फिफ्टी फोर मैथमेटिक्स के आ जाएंगे, और सिक्सटी नाइन जो है वो हिस्ट्री स्टडी करते हैं, सिक्सटी नाइन। और इसमें से थर्टी फाइव ऐसे हैं जो बोथ करते हैं, यानी कि ये इंटरसेक्शन रीजन है, ये इंटरसेक्शन रीजन बन गया। अब बहुत सिंपल सा सवाल है ये, if one of these student is selected, एक स्टूडेंट सेलेक्ट करना है, फाइंड द probability. अब आगे के पार्ट करते हैं। अब इसको अगर आप देखें तो अब अगर आप 69 प्लस 54 करते हैं तो ये आपके पास बनता है, तो 123 बनता है ये, यानी कि ये 100 से एक्सीड हो रहा है, यानी कि इसका इंटरसेक्शन एग्जिस्ट करता है। बहरहाल इंटरसेक्शन तो उन्होंने पहले से ही दिया हुआ है, ये कोई ऐसी बात नहीं थी जो हमने फाइंड आउट करी। लेकिन अब अगर हम ये देखें कि ये 54 स्टूडेंट है और ये 69 स्टूडेंट है, इसमें से अगर 35 हम माइनस कर दें, यानी कि 54 में ये 35 इंक्लूड है और इस 69 के अंदर भी ये 35 इंक्लूड है, यानी कि 35 दो दफ़ा आ रहा है। तो ये 54 को अगर हम ऐड कराएं 69 के साथ, और ये जो दो दफ़ा 35 आया है इसमें ऐड होने में, इसको अगर एक दफ़ा माइनस करा दें 35 को, तो मेरे पास जो आंसर आएगा वो आएगा 88। यानी कि 12 स्टूडेंट ऐसे हैं जो ना मैथमेटिक्स पढ़ते हैं ना हिस्ट्री पढ़ते हैं, तो वो 12 स्टूडेंट जो हैं वो बिल्कुल अलग से हैं। तो ये चीज़ अगर आप निकालना चाहें तो निकाल सकते हैं, इससे काफ़ी आसानी हो जाएगी बाद में सवाल सॉल्व करते हुए। अब हम सवाल की तरफ आते हैं। Find the probability that the student took mathematics और हिस्ट्री। तो ये यूनियन फाइंड आउट करने के लिए बोल रहा है। अच्छा, ये सारी नोटेशंस हमने लिख दी, number of elements in mathematics, number of elements in history, number of elements mathematics, intersection history, तो ये सारी चीज़ें हमने लिख दी। अब ये फाइंड आउट करने के लिए हमें बोल रहा है probability of M union H, इसका फार्मूला हमें पता है। ये और का मतलब है कि यूनियन फाइंड आउट करने के लिए बोल रहा है, तो इसका फार्मूला हमें पता है कि हम क्या करें, एम यूनियन एच में ये सारे ऐड कराएंगे, ये सारे ऐड कराएंगे, लेकिन ये जो चीज़ है ना ये दो दफ़ा ऐड हुई हुई होगी, तो ये इसमें भी इसी तरह ही करेंगे कि 54 प्लस 69 करा, लेकिन जब 54 प्लस 69 कर रहे हैं ना तो ये 35 जो है ये 2 टाइम्स ऐड हो रहा है, इसमें से एक दफ़ा माइनस कराएंगे, तो ये आपके पास 88 अपॉन 100 आंसर आ जाएगा। तो ये हो गया पहले पार्ट का आंसर। अब दूसरे पार्ट को देख लेते हैं हम। दूसरे पार्ट में बोल रहे हैं the student did not take either of these subject, ना तो वो मैथमेटिक्स ले ना वो हिस्ट्री ले रहा हो। तो ये तो हमें पता है वो 12 स्टूडेंट हैं जो मैथमेटिक्स नहीं ले रहा, हिस्ट्री नहीं ले रहा है। बहरहाल इसको इस तरह से करते हैं, इसकी स्टेटमेंट आप इस तरह से लिखते हैं कि ना वो मैथमेटिक्स ले रहा हो ना वो हिस्ट्री ले रहा हो और बीच में इंटरसेक्शन लगता है। जब भी इस तरह की स्टेटमेंट होगी ना, साइमल्टेनियस स्टेटमेंट, एक के साथ दूसरी कनेक्टेड होगी, तो आपने बीच में इंटरसेक्शन लगाना है।
इसका फॉर्मूला हमने पिछले उसमें भी पढ़ा हुआ है, one minus P M union H. ये हमने किस तरह से निकाला था कि probability of M prime intersection H prime, इसको आपने डी मॉर्गन्स लॉ से ओपन करा एम। अब डी मॉर्गन्स लॉ बोलता है कि अगर दोनों पे प्राइम लगा हुआ है तो आप उसको होल प्राइम कर दें, लेकिन बीच वाला साइन चेंज कर देगा ज़रूर। तो ये इंटरसेक्शन था तो ये यूनियन हो गया और ये होल प्राइम हो गया। अब ये होल प्राइम पता है आपको कि टोटल probability जो है आपके पास वन के बराबर होती है, तो एम यूनियन एच आपको नहीं चाहिए, इसके ऊपर प्राइम लिखा हुआ है, यानी कि टोटल में से आपने माइनस करना है, एम यूनियन एच माइनस करना है। तो ये इस तरह से फार्मूला इसका बनेगा, और लॉजिकली भी बना सकते हैं आप फार्मूला इसका। अच्छा, ये हो गया एम यूनियन एच हमने पीछे निकाला हुआ है one minus twenty two upon twenty five, और हमारे पास आंसर आएगा थ्री अपॉन ट्वेंटी फाइव। तो ये आंसर हो गया। और अगर इस तरह से आपने करना था, ये जो आपने पहले से बारह निकाला हुआ है इस तरह से करना है, तो वैसे भी हो जाएगा ये M neither M nor H twelve upon hundred, तो ये बनता है फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर ट्वेंटी फाइव। तो इस तरह से भी कर सकते हैं आप। नंबर ऑफ़ एलिमेंट्स जब आपको गिवन हो ना, तो आप डायरेक्ट नंबर ऑफ़ एलिमेंट्स से आंसर निकाल सकते हैं, ऐसे फार्मूला लगाने की ज़रूरत नहीं है। फार्मूला तब लगता है जब आपके पास नंबर ऑफ़ एलिमेंट्स नहीं गिवन हो ना, तो फार्मूला लगता है। अच्छा, लास्ट सवाल पे आ जाते हैं। लास्ट सवाल में लिखा हुआ है the student took history but not mathematics. History ले रहा हूँ लेकिन मैथमेटिक्स नहीं ले रहा हूँ। इसको भी इंटरसेक्शन के ज़रिए हम लिखेंगे कि मैथमेटिक्स नहीं ले रहा हूँ लेकिन वो हिस्ट्री ले रहा हूँ। अच्छा, तो इधर अगर मैं शेड करूँ कि वो हिस्ट्री ले रहा हूँ, इसकी क्या probability है वो हिस्ट्री ले रहा हूँ, लेकिन हिस्ट्री के अंदर ये सारे जो है ना, ये मैथमेटिक्स वाले भी हैं, जो हिस्ट्री भी ले रहे हैं मैथमेटिक्स भी ले रहे हैं। तो हमने ये माइनस करना होगा सिक्सटी नाइन में से, sixty nine minus thirty five, तो ये माइनस करना होगा sixty nine minus thirty five divide by hundred, thirty four upon hundred, ये आंसर आ जाएगा। अच्छा, अगर इसका फॉर्मूला बनाए तो आप इसी को ही देख के बना सकते हैं। ये असल में हमने करा क्या है, probability ऑफ एच, ये सिक्सटी नाइन वाला रीजन आ गया, ये इसमें से minus probability of M intersection H. तो ये एक फार्मूला भी आपको नज़र आएगा। Probability of M prime intersection H लिखा हुआ है तो probability of H minus probability of M intersection H, ये फार्मूला इसका बनता है। और अगर आपने नंबर ऑफ एलिमेंट से करना है, नज़र आ रहे हो सामने, तो आप इस तरह से कर सकते हैं, जो पहला स्टेप मैंने करा। दूसरे वाले में मैं वैल्यूज़ पुट करता हूँ और ये आंसर भी वही आ जाएगा, सेवनटीन अपॉन फिफ्टी।